क्या आप भी math सीखना चाहते हैं? सीखना चाहते तो हर कोई है, लेकिन क्या आप वास्तव में सीखना चाहते हैं? तो याद रखिए, उम्र थका नहीं सकती और ठोकरें गिरा नहीं सकती। अगर जिद है कुछ पाने की, मतलब जिद है कुछ सीखने की, तो फिर मुश्किलें भी हरा नहीं। साथियों, आज जो ये क्लास शुरू होने वाली है, इसमें बिल्कुल दिल थाम के और कमर कस के बैठना है, क्योंकि आपने बहुत बड़ा निर्णय लिया है बहुत बड़ा काम करने का। कोई भी चीज़ अगर नहीं आता है ना, तो उसको सीखना ही एकमात्र उपाय होता है, बाकी कोई जुगाड़ नहीं होता है। कहते हैं कि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। इस क्लास को पूरा एंड तक जरूर देखना है अगर आपको वास्तव में सीखना है, बाकी वैसे किसी को दिखाना है तो बात अलग है, ठीक है। और क्लास को एंड तक देखेंगे तो बीच में हम ये भी बताएंगे कि इसका अगला भाग आपको कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। इसलिए इस क्लास को पूरा एंड तक देखना, बीच में छोड़ के नहीं जाना है, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा फिर अगला भाग कब आएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, इसको प्यार से पढ़ लीजिए, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है कि math कौन सीख सकता है और कौन नहीं सीख सकता है, मैं वो भी बता देता हूं। आज से आप जान लीजिए कि आप सीख सकते हो कि नहीं। आप खुद ही जान लो, कोई लफड़ा नहीं, फालतू परेशान नहीं होना है। सीख सकते हो कि नहीं यहां से देख लो। अगर आप ये वीडियो पूरा देख सकें तो मान लीजिए आप math सीख सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो पूरा देखना कोई छोटा काम थोड़ी है। अब ये कच्चा बादाम पक्का बादाम या कोई ऐसा मसालेदार वीडियो होता तो पूरा देख लेते, कोई बात नहीं थी, लेकिन पढ़ने वाली चीज़ कहाँ हजम होती है, पूरा वैसे नहीं देखोगे, है ना। तो पहली बात तो अगर आप पूरा देख सकते हो तो मान लो कि आप math सीख सकते हो पक्का। दूसरी बात, डेली क्लास ज्वाइन कर सकते हो, इसके हर एक पार्ट डेली। डेली का मतलब ये नहीं कि उसी टाइम पे आप बिजी हो, रात में देखो, दिन में देखो, सुबह शाम, कभी भी 24 घंटे में आप टाइम निकाल सकते हो, आधा घंटा 15 मिनट ना। कमेंट करके बताओ हाँ, अगर हाँ तो फिर सीख सकते हो। तीसरा गुण ये है कि नोट्स बना सकते हो, लिख सकते हो। भाई अगर आप राजा बाबू हो, हम जेब में हाथ डाल के तब पढ़ेंगे, हम हाथ बाहर निकालेंगे नहीं, ठंडी बहुत लग रही, सर्दी ज़्यादा है, तो फिर आप नहीं सीख सकते हो। सिंपल सी बात है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप लिख सकते हो, जितना पढ़ाया जा रहा है नोट कर सकते हो तो ठीक है। लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहते हो, सिर्फ नौकरी पाना या नौकर बनने के सिवा और कुछ, तो ज़्यादा उम्मीद है, ठीक है। ये उन लोगों का है जो नहीं सीख सकते हैं हमारे हिसाब से, कि जो सिर्फ परीक्षा में पास होना चाहता है वो नहीं सीख सकता math. क्यों? क्योंकि वो कोई ना कोई जुगाड़ लगा लेगा, उसकी दिल जो है जुगाड़ में लगा रहेगा, वो कभी नहीं सीखेगा। दूसरा, जो यूट्यूब पर कच्चा बादाम पक्का बादाम जैसे वीडियो देखना चाहता है, अब हर कोई जान रहा होगा इसको, आप सोचोगे काहे इसको प्रमोट कर रहे हैं, बस कैटेगरी बता रहा हूँ, टाइप बता रहा हूँ, ठीक है, कि क्या दिखता है उसमें, मैं भी देखा हूँ, ऐसी बात नहीं है, इसलिए आपको बता रहा हूँ। तीसरा, ये वीडियो पूरा देखे बिना चला जाता है, हाँ बहुत ज़्यादा जल्दी लगी है तो फिर। और अगला, सोशल मीडिया पर सिर्फ शॉर्ट वीडियोज रील देखता है, शॉर्ट वीडियो रील देखना बुरी बात नहीं है, सब कुछ करना चाहिए जिंदगी में, मैं नहीं कहता कुछ नहीं करना चाहिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यही नहीं करना चाहिए। कुछ लोग हैं हमारे अगल बगल में, देखता हूँ स्टूडेंट, वो यही करते हैं और कुछ नहीं करते हैं। चार चार पाँच पाँच घंटे कब बीत जाता पता नहीं चलता कितना देर, समझ रहे हो? तो आगे बढ़े, फिर अब टॉपिक पे चलते हैं। आइए, ये तो था वो कि मैं देखना चाहता था कौन कौन सीखना चाहता है कौन नहीं। जो नहीं सीखना चाहते होंगे देखो आधे भाग गए होंगे, मुझे पूरा उम्मीद है, और मैं भी चाहता हूं कि वो भाग जाएं तभी कुछ आगे शुरू हो। चलिए, इनके सारे पार्ट्स का जो लिंक है आपको डेली टेलीग्राम पे दिया जाता है बाबू, तो इसलिए आप सभी टेलीग्राम पे हमें सबसे पहले ज्वाइन कर लें, नाम है PVR study. चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। आज स्टोरी क्वेश्चन है, इससे आपकी दिमाग की बुद्धि खुलेगी। कहोगे क्या बोल रहे हो, जो भी मैं बोला आप समझ गए, मतलब आपका दिमाग खुलेगा इससे, इस तरह के क्वेश्चन से। बाकी कोई मतलब नहीं, क्लास थर्ड लेवल का ये क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ से आपका खोपड़ी एक्टिवेट होगी, समझ रहे हो? चलो आ, कुछ लोग पहले गरिया रहे होंगे तो इंग्लिश में लिखा है, इंग्लिश हमें खुद नहीं आवत भैया, हम हिंदी में ही पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लेने का। चलो तो क्या कहता है क्वेश्चन पहला, कह रहा है कि Reena noted the electricity meter reading of her house. मैं इसको हिंदी में सब बताऊंगा, टेंशन नहीं लेने का। इसमें कुछ वजह थी इंग्लिश में लिखने की, इसलिए लिखा हूं, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। मैं हिंदी में बताऊंगा एक एक बात। रीना एक नाम है, noted the electricity meter reading of her house. Reena मतलब एक लड़की, एक बच्ची जो अपने घर के बिजली के मीटर की रीडिंग को क्या की, नोट की। भैया घर में बिजली का मीटर लगा होता है ना, कितना यूनिट खर्चा किया। दिल्ली सरकार तो बिजली फ्री दे रही, 200 यूनिट फ्री। हाँ, यूपी में सरकार राशन फ्री दे रही है, काहे को? तुमको बेवकूफ़ बनाना चाहता हर कोई, समझ रहे हो? क्यों? क्योंकि तुम पढ़ो लिखोगे तो सवाल पूछोगे, और अगर तुम नहीं पढ़ो लिखोगे लालच में आकर के आप आपके घर वाले परिवार वाले किसी के पार्टी में शामिल हो जाएंगे, 100 रुपये लेकर के, 2 किलो चना लेकर के, 200 ग्राम मतलब यूनिट बिजली लेकर के, तो सवाल नहीं पूछेंगे, समझ रहे हो? फिलहाल मैं उसकी बात नहीं करना चाहता हूँ, ये पॉइंट पे चलता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, अपना बुद्धि विवेक का प्रयोग करके ही वोट देना चाहिए, वोट जरूर देना चाहिए। चलिए, कह रहा कि रीना ने क्या किया, अपने घर की बिजली के जो मीटर की रीडिंग थी उसको नोट किया। फिर last month reading was 180 unit, पिछले महीना की जो रीडिंग की यूनिट थी, मतलब मान लो नवंबर 2022 की, वो कितना थी, 180 यूनिट थी, ठीक है। कितना थी भैया, 180 यूनिट थी। This month's reading is 193 unit, और इस महीना की यूनिट कितना है, 193 है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि how much electricity did she use in one month, तो एक महीने में उसने कुल कितना बिजली यूज किया। हाँ, भैया क्वेश्चन तो थोड़ा मुझे गलत लग रहा है, लेकिन था ऐसे ही कुछ, ठीक है। क्वेश्चन में गलत ज़्यादा कुछ नहीं है। लास्ट में इसमें यह था how much electricity she use in two months, ठीक है, क्योंकि दोनों को जोड़ना है, यहाँ पर एट बन रहा था बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो पिछले महीने में कितना था 180, दूसरे में कितना हुआ 193। तो यहाँ पर टू मंथ या टोटल ऐसे कुछ क्वेश्चन था, इसमें थोड़ा सा कुछ टाइपिंग में मिस्टेक है, तो आप इसे टू मंथ मान लो, ठीक है भैया। क्या मान लेते हैं इसे टू मंथ। समझ रहे ना आप लोग मेरा बात को कि नहीं? तो टू मंथ के लिए क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे बस। अरे क्लास थर्ड का मैथ पढ़ रहे हो महान आत्माओं, ये समझो कोई इसमें बहुत हाई फाई नहीं है, कक्षा तीन की ganit है, और क्या पढ़ोगे तीन वालों में। हाँ ज़्यादा जल्दी है तो क्लास सिक्स सेवन एट पढ़ लीजिए बस। चलिए जोड़ें तो ये क्या हो जाएगा, जोड़ेंगे तो तीन नौ आठ सत्रह के साथ हासिल एक, एक एक दो एक तीन, ठीक है। तो कितना हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर यूनिट। कितना, तीन सौ तिहत्तर यूनिट। अच्छा क्या ये ऐसे भी कोई क्वेश्चन बन सकता है, कह रहा है कि noted electricity meter of her पिछले महीने एक सौ अस्सी। नहीं यार एक मिनट सुनो पहले, इसमें क्वेश्चन बन रहा है वन मंथ वाला भी, इसमें वन मंथ वाला क्वेश्चन भी बन रहा है। इसको दो तरीके से भी कर सकते हो, जैसे ये बताया एक तो ये ठीक हो गया कि यहाँ पिछला महीना इतना यूनिट था और इस महीना इतना है, तो how much electricity did she use in one month. तो इसमें एक काम और भी कर सकते हैं, पता है क्या, रियल तो ऐसे ही बन रहा है भाई, जो अब मैं बताने वाला हूँ, ये जो मैं बता दिया आपको, ये तो मैं क्वेश्चन में चेंज करके बता दिया, ठीक है, आसान हो गया। लेकिन अब रियल क्वेश्चन में आते हैं। रियल क्वेश्चन का ये कहना था कि जब रीना ने मीटर देखा तो उसमें ऑलरेडी जो रीडिंग है वो 180 यूनिट हो चुकी थी, समझ रहे हो, 180 यूनिट हो चुकी थी। मान लो आज देखा एक दिसंबर को तो 180 यूनिट हो चुकी थी, अगले महीना में एक जनवरी को जब वो देखी तो एक सौ तिरानवे हो चुकी थी। तो अब ये बताओ इसने इसके बीच में कितनी बिजली का प्रयोग किया, तो ये निकालने के लिए इसमें से सबट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे भैया, इसमें से घटाएंगे, सबट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। या फिर ऐसे मान लो कोई रेंट पे या किराए पे रहने आता है किसी के घर में, और जो वहाँ पे पुराना मीटर लगा है मालिक का, उसमें ऑलरेडी 180 यूनिट दिख रहा है, तो वो एक महीने रहता है और अगले महीने मीटर में एक सौ तिरानवे यूनिट अगर दिखने लगता है तो उसने कितना बिजली प्रयोग किया बताओ। इसके लिए ये थोड़ी कि उसने एक महीना में एक सौ तिरानवे यूज कर लिया, नहीं, इसमें जो है इसको घटाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, समझ रहे हैं ना। तो इसको क्या करेंगे, इसमें से सबट्रैक्ट भी कर सकते हैं, ये दूसरे तरीके के लिए।
समझ गए ना आप लोग मेरी बात को भैया? हाँ समझ गए ना? तो ये 180 इसमें से घटाएंगे तो हो जाएगा तीन, नौ में से आठ गए एक, जीरो, यानी तेरह यूनिट। कितना? Thirteen unit. डन। आगे बढ़े, चलिए देखिए पूरा वीडियो देखने का फायदा होता है। मान लो थोड़ा सा देख के भाग गए होते तभी क्वेश्चन जैसे था वैसे का वैसे रह जाता, आप लोग पूरी बात भी नहीं समझ पाते, है ना भैया। इसलिए वीडियो पूरा देखना चाहिए, पूरा एंड तक। बस दस पंद्रह बीस मिनट पढ़ना ही तो है यार। जिंदगी के लिए इन्वेस्ट किया गया टाइम कभी बर्बाद नहीं होता है, और पैसा और टाइम दोनों जिंदगी के लिए, कुछ सीखने के लिए आप कितना भी पैसा खर्चा कर देते हो कुछ सीखने के लिए, उसे खर्चा नहीं माना जाता है। आगे बढ़े, अगला क्या कहता है, कह रहा है Khushboo bought a shirt for rupees one twenty five. मैं हिंदी में ही बता रहा हूं, टेंशन नहीं लेने का भैया, ठीक है। खुशबू ने क्या किया, एक शर्ट खरीदा, कितने का खरीदा भाई? देखो नाम यहाँ पे अगर गर्ल्स का है तो मतलब शॉपिंग की बात जरूर आएगी। हाँ कितने का खरीदा? वन ट्वेंटी फाइव का। And trouser for one sixty five, trouser कितने का? वन सिक्सटी फाइव का। कह रहा how much money did she spend all together. हम्म, मुझे इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं आती इसलिए प्रोनाउंसिएशन मेरा थोड़ा सा गंदा हो रहा होगा बीच बीच में, लेकिन आप समझ जाइएगा, बस मैं हिंदी भाषा में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो <laughs> सिंपल सा है, खुशबू ने क्या किया, शर्ट खरीदा कितने का? एक सौ पच्चीस रुपया का, और ट्राउजर खरीदा एक सौ पैंसठ रुपया का। तो कह रहा है कि how much money she spend, उसने कुल कितना रुपया खर्चा किया। भैया सब लोग जान रहे हो ना, तो जोड़ लो, क्या आएगा, पाँच पाँच दस, हासिल एक, छः दो आठ एक नौ, एक एक दो एक तीन। खुशबू ने भैया लगाया तीन सौ नब्बे रुपया। हाँ आगे बढ़े, कोई सवाल, कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं ना? चलें। हम्म, तो ठंडी का टाइम है, काफी ठंडा हो रहा है अंदर से। चलिए आगे, तीसरा क्या कह रहा है, कह रहा है कि बेबी, देखो ये इंग्लिश बड़ी कठिन है एक थी जो बगल में है, इसका मतलब होता है कछुआ, ठीक है। Baby tortoise is thirty three years old और mummy tortoise is one fifty year old. अब प्रोनाउंसिएशन तो आप मेरा समझ पा रहे हो ना मैं जो बोल रहा हूँ। टॉर्टॉइज मतलब होता है कछुआ जो पानी में रहता है, अपना घेंची देखते हो ना अंदर की रहता है, कोई खतरा आता है तो छुप जाता है, चाहे उसको खूंदो पटक को, लेकिन बाहर नहीं निकालता है, उसकी कब्र इतनी मजबूत होती है, समझ रहे हो। आसान है। कह रहा है कि जो बेबी है, बच्चा है छोटका, वो कितने का है, तैंतीस ईयर ओल्ड का है, और उसकी मम्मी डेढ़ सौ साल की है। आपको पता है कछुआ की उम्र बहुत ज़्यादा होती है, कमेंट करके बताना कितना साल होती है, बताना, ठीक है। तो कह रहा है how much younger is baby tortoise than mummy tortoise, यानी जो मम्मी है उसकी वो उससे कितना छोटा है। तो बहुत सिंपल है, एज आप मम्मी, भैया मम्मी की एज कितना है, डेढ़ सौ साल है, और छोटका बेबी का कितना है, थर्टी थ्री है। तो कह रहा कि फिर वो मम्मी से अपने कितना छोटा है। भाई बहुत सिंपल है, घटा लो फटाफट, सब ट्रैक कर लो यारा, चलो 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 चलो।
दस में से तीन गया सात, इसमें से एक उधार गया था ये चार, चार में से तीन गया एक, यानी कितने का, एक सौ सत्रह साल छोटा है ये। यानी इसकी मम्मी की शादी तब हुई थी जब उसकी मम्मी 117 साल की हो गई थी, ठीक है। 117 साल बाद बेबी आ गया, अब बेबी आज हो गया 33 ईयर का। ए भाई सही घटाया हूँ क्या मैं? हाँ, इतना गलत थोड़ी ही रहता है। तो भैया क्या हुआ, बेबी आज 33 ईयर का हो गया, उसकी मम्मी हो गई डेढ़ सौ साल की, समझ रहे हो? हम्म, आगे बढ़े, कोई डाउट परेशानी? अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हो तो एक बार कमेंट करके बताओ, हाँ हम देख रहे हैं, हम शुरू से देख रहे थे अब तक देख रहे हैं, देख रहे हो पक्का? अगला पार्ट कब आएगा बीच में बता दूंगा, लास्ट में नहीं बताऊंगा आज। अगला देखिए क्या कहता है, कह रहा Arvind has read 69 page. Arvind ने क्या किया, देखिए math की शुरुआत यहां से हो रही, छोटे छोटे क्वेश्चन से, यहीं से दिमाग खुलता है जो ssc आरआरबी और जाकर के यूपीएससी का math पढ़ोगे। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट आसमान से गिरे तो तुरंत हो गए, हाँ पैदा हुए तो अगले दिन बुलेट नहीं चलाने दौड़ गए, पहले बकैया चले, उठे बैठे, गिरे लोटे, उसी में गीला करे, उसी में लोटे, तब जाके बड़ा हुए ना। तो वैसे स्टेप बाय स्टेप इसको भी सीखना पड़ता है, ऐसा नहीं है कि बस कल सोचा तो आज हम तीर मार लेंगे, नहीं। चलो भैया, कह रहा Arvind has read 69 pages of a story book. Arvind ने एक स्टोरी बुक का क्या किया, 69 पेज को रीड किया, और गौरी 95 रीड की। तो कह रहा है कि who has read more pages, तो किसने ज़्यादा पेज पढ़े। अरे वैसे भी दिख रहा है मैं बकल वाला आदमी कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है। 69 है 95 है, किसने ज़्यादा पढ़े? वही सिंपल सी बात है, गौरी ज़्यादा पढ़ी, लड़की वैसे ज़्यादा पढ़ती है, लड़का वैसे कम पढ़ता है, क्योंकि लड़का चाहता है कि लड़की पढ़े बस। हमारे गुरुजी बताते थे, पता है क्या होता है, एक लड़के कहानी बता रहे थे, बीच में बता देता हूँ, यहाँ बात ऐसे आ गई। वो क्या कहते थे, एक लड़का उनके यहाँ पढ़ता था, चार साल लगातार coaching पढ़ा, समझ रहे हो, काहे लिए पता है, क्योंकि वो जब भी coaching पढ़ता था उनके यहाँ, एक आध ना एक आध गर्ल से उसका बड़ा भारी वाला प्यार हो जाता था, और फिर ऐसा हो जाता था कि कॉपी किताब नोट सब कुछ उसकी सेवा में लग जाता था, उसी की सेवा दिल से करता था अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ करके। और जब गुरुजी कभी कभी नोट्स वगैरह मंगाते थे ना, तो वो उसी के बैग में मिलता था लड़की के, लड़के के पास नहीं रहता था। तो इसलिए बोल दिया कि लड़के कम पढ़ते हैं, लड़कियां ज़्यादा पढ़ती हैं। लेकिन ये तो मैं मजाक किया, अपनी बेइज्जती थोड़ी कर रहा हूँ, मैं पढ़ता था। चलो आगे बढ़े। तो कह रहा कि कौन ज़्यादा पढ़ा, इसका मतलब सिंपल सा है कि गौरी ने ज़्यादा पढ़े।
और कितने पेज ज़्यादा पढ़े? 95 से आपको 69 सब्ट्रैक्ट कर लेना है। कितने पेज ज़्यादा पढ़े आप जान जाओगे। 15 में से 9 गया 6, आठ आठ में से 6 गया 2, 26 पेज ज़्यादा पढ़ा। ठीक है, अब आइए कुछ अलग तरह का थोड़ा सा टेस्ट चेंज करते हैं, है ना, क्योंकि पुराना पुराना टेस्ट हो गया। चलिए इसमें थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा, पूरा आपको दिख रहा है क्लियर दिख रहा ना भैया? ये एक है बर्थ सर्टिफिकेट, इसीलिए कहता हूं ganit पढ़ लो, क्योंकि ganit जो है ना, जब से इंसान इस धरती पे आता है, अगर थोड़ा और बैक में चलें तो जब धरती पे आने की तैयारी शुरू होती है तब से ganit यूज होती है। जैसे मान लो दो, एक कपल है, लड़की और लड़का, ठीक है, उनके घर, दोनों के घर भाई मान लो प्रेमी है प्रेमिका है, अब शादी की बात चल रही है, अब शादी जिस दिन तय होगी उसी दिन डेट फिक्स हो जाएगी, और डेट किस में लिखी जाएगी? math में। समझ रहे हो? देखो एक बच्चे की तैयारी हो रही है, अब समझो कि एक बच्चे की जिंदगी math पे कैसे निर्भर है। शादी की डेट तय हुई तो math की में, हाँ भाई दो अप्रैल को शादी होगी 2023 में, 24 में, जब भी होगी, या 18 में, ठीक है, आप सभी समझ रहे हो। जिसकी जब हुई कमेंट करके बताना, अधिकतर लोग की हुई मुझे पता है, सिर्फ मेरी नहीं हुई बस। चलो तो क्या है कि math में क्या हुआ, डेट तय हुई, डेट लिखा गया math में कि हाँ भाई फलाना अप्रैल को होगी, मई में होगी। फिर शादी हुई, हाँ, उसके बाद जिस दिन से अब मम्मी पापा को पता चल गया कि भैया बेबी आने वाला है, अब इसके आगे क्या बोले आप समझ ही गए, हाँ, वो भी math में ही हुआ ना कि हाँ भाई मतलब आज की डेट से उम्मीद है अब। और फिर जब वो धरती पे आएगा, जिस दिन हॉस्पिटल में होगा, घर पे होगा, उस दिन भी math, बर्थ सर्टिफिकेट बनेगा, वो भी math में ही कि भाई अप्रैल बोला था ना मैं, अप्रैल से जोड़ लो आगे तो कितना हो जाएगा, जनवरी वगैरह, मान लो 10 जनवरी 2024 में बेबी का जन्म हो गया। तो क्या हुआ, math का प्रयोग हुआ हर जगह ना, शादी तय हुई, शादी हुई, जन्म हुआ, वहीं से math का यूज हो रहा है। अब बच्चा बड़ा हुआ, स्कूल जाने लगा, स्कूल में एडमिशन करवाया, वहां भी डेट पड़ेगी math में ही, भैया बच्चा जो आपका 1 जुलाई से आ रहा है गुरुजी, समझ रहे हो। फिर परीक्षा होगी, परीक्षा में भी math का यूज होगा, मतलब लाइफ में हर जगह math का यूज है। नौकरी मिलेगी, फिर बच्चे की शादी होगी, फिर math, फिर अगर भाई सिंपल सा है, लॉजिक है, एकदम सच्चाई है, फिर बच्चे की डेथ भी होगी, फिर डेथ सर्टिफिकेट बनेगा, उसके बच्चे बनवाएंगे, नाती पोता बनवाएंगे, वो भी math में ही। तो math से पीछा छुड़ा पाना आसान काम नहीं है। नमक तेल धनिया खरीदने जाओगे, नहीं कुछ करोगे तब वो math लगेगा। जिंदगी में लाभ हानि लगा रहता है, अनपढ़ गवार रहेंगे फिर भी रुपया पैसा तो चाहिए ना, क्योंकि जिंदगी जीना है, तो इसलिए math थोड़ा बहुत आनी चाहिए। चलिए ये तो हो गई ज्ञान की बात। आइए बर्थ सर्टिफिकेट में क्या है, 2 मई 2022, इसमें क्या है डेट ऑफ बर्थ, आप सभी को दिख रहा है, एक बार कमेंट करके बताओ। मैं इसको जूम नहीं कर सकता, अगर मैं जूम करा तो ये इसका मैटर मिट जाएगा, ठीक है। तो 2 मई 2002 को इसका डेट ऑफ बर्थ क्या है दिया है, मैं पढ़ देता हूं, सुन लो आगे।
अगला इसमें सेक्स, सेक्स मतलब क्या है, फीमेल है यानी gender. Place of birth Ujjwal hospital प्रयागराज, ठीक है। चलो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 2 मई 2002, रजिस्ट्रेशन नंबर है 852। डेट ऑफ डेट ये सब कब हुआ है, 5 अगस्त 2008 को। चल भैया अब देखो, क्या देखो, क्वेश्चन बनेगा इस पे। पहला कह रहा है कि 2 मई 2002 so that Binsi was born on 2, बताओ कि 2 मई 2002 जो है ये क्या शो कर रहा है कि बिंसी क्या 2 मई मतलब कब पैदा हुई, 2 मई 2002 को। ये 2 मई 2002 को क्या हुई, बिंसी पैदा हुई। पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि how did will Binsi be on 2 मई 2008। बताओ भैया, क्वेश्चन बहुत आसान है, जिनको नहीं इसका समझ में आ रहा मैं इसका मतलब बता दे रहा हूं आपको। एक बात बताएं, हिंदी मीडियम से मैं भी पढ़ा हूं, लेकिन मैं सीबीएसई में हाई स्कूल वालों तक पढ़ाता हूँ, सीबीएसई आईसीएसई, किसी की माँ बाप को कभी खबर नहीं लगी कि ये बंदा हिंदी मीडियम वाला है, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि math में ज़्यादा लैंग्वेज का कोई मतलब नहीं होता है, सिर्फ क्वेश्चन समझ में आए बस। हम्म, उतना तो माँ सरस्वती की कृपा है ही है, आ ही जाता है। तो बताओ फट से कमेंट करो कि 2 मई 2002 को पैदा हुई थी तो 2 मई 2008 को कितने साल की हो गई? भाई सिंपल सी बात है यार, 2002 से 2008, 8 में से 2 घटाओ कितना हुआ, 6 ना, या फिर ऐसे जोड़ लो 2002 ना, सेम डेट भी है तो कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है। 2003 में 1 साल हो गया, 4 में 2 साल हो गया, 5 में 3 साल, 6 4 साल, 7 5 साल और 8 6 साल। इसका सिंपल तरीका है, 8 में से 2 को घटा लो 6, यानी कितने साल की हो जाएगी भैया, 6 वर्ष की। कितने की हो जाएगी बिंसी बिटिया, हो जाएगी 6 साल की। समझ गए? आगे, how old will she be in the year of 2052 है भैया, 2052 तो पे लगा नहीं, इतना बड़ा। बताओ 2002 को वो पैदा हुई थी, 2052 में कितने साल की हो जाएगी? इसमें कोई डेट नहीं दिया है तो हम 2 मई को मान लेते हैं, आसान रहेगा जोड़ने में। कमेंट करके बता दो भैया राजा, चलो कितने साल की हो जाएगी, सिंपल है। 2002 2052 से घटा लो, सिंपल सी बात है, 50 साल की हो जाएगी वो, उसके भी लड़के बच्चे हो जाएंगे, नाती पोता हो जाएंगे तब तक। अगला कह रहा है on what date will she be 8 years old. बताओ किस डेट पर वो 8 साल की हो जाएगी? इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताओगे कितना डेट पे 8 साल की हो जाएगी। अभी लास्ट में अपना पर्सनल नंबर भी दूंगा, जो लोग स्पेशली हमसे डिस्कशन करना चाहते हैं पढ़ाई के बारे में, जॉब के बारे में, वो कर सकते हैं। वीडियो लास्ट तक देखेंगे, लास्ट में दूंगा अभी। ओके चलो इसका आंसर बताना मुझे, मैं नहीं बताऊंगा। Write in the number. Okay इसके आगे कह रहा है कि इसके बाद पेज नंबर 15 पे देखो। चल भैया पेज नंबर 15 पे आपको एक बात बता दें, काहे बता दें, सब कुछ बता ही देंगे तो बचेगा कहाँ हमारी ज़िंदगी में।
इसके बाद कहाँ चलना है, पेज नंबर पंद्रह पे चलो। तो पेज नंबर पंद्रह, अजब भैया, चलो क्वेश्चन इसमें और भी है। कह रहा how many months old was Binsi on दो अगस्त 2002। देखो भाई मई में पैदा हुई थी, अब अगस्त में सेम डेट पर कितने मंथ की हो गई बिंसी? वैसे दो अगस्त 2022 से मेरी बहुत अच्छी यादें जुड़ी हैं, लेकिन मैं आपको नहीं बताऊंगा यहाँ, कमेंट करना तो बताऊंगा बाद में कौन सी यादें हैं, वो किसके साथ हैं, काहे की हैं, किस टाइप की हैं। दो अगस्त 2002 को कितने साल की? देखो भाई 2002 में ही वो पैदा हुई थी, मई में पैदा हुई थी। मई मतलब पांचवा महीना और आ, अगस्त मतलब आठवां महीना ना, तो भाई सिंपल सी बात है, आठवां महीना पांचवा महीना तीन, यानी कितने की हो जाएगी? तीन महीने की। कितने की? तीन महीने की। देखो कहीं कोई मिस्टेक होगा तो मुझे कमेंट करके बता देना, टेंशन नहीं लेना किसी को। कमेंट नहीं पढ़ूंगा लाइव में, एक को कमेंट नहीं पढ़ूंगा, मुझे पता है लाइव चल रहा है, नहीं पढ़ूंगा एक भी कमेंट, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है। अब हमारी कोशिश जो रियल में पढ़ना चाहता है उनको पढ़ाना है, बाकी जो मजा लेने आते हैं वो जाए, निवेदन है उनसे, जिनको मैथ सीख के लाइफ में कुछ करना है उनके लिए। चलो आगे, कह रहा how many years old is Binsi now. भैया बिंसी आप कै साल की हो गई बताओ, बिंसी बिटिया कितने साल की हो गई अब? देखो अब कौन सा टाइम लगा है, डेट कौन सा है? हाँ अरे यार 2022 चल रहा है, अगर हम आज के हिसाब से जोड़ें तो बिंसी कितने साल की होगी? 2002 में पैदा हुई थी, 2022 मोटा मोटा मान लो, अगर मई हिसाब ले लें 22, तो 20 साल की हो गई है। कितने की? 20 साल की हो गई। वैसे जब ये आप ये वीडियो देख रहे हो तब बताना कितने साल की, हो सकता है वीडियो आप दो साल बाद देख रहे हो, तीन साल बाद देख रहे हो, क्योंकि mathematics है ना ये, इसमें कोई कंटेंट कहीं पुराना नहीं होता। ये कोई रोटी दाल चावल नहीं खराब हो गई सड़ गई, कोई भी ये रूल नहीं चेंज होने वाला है, दुनिया बदल जाएगी। सौ का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो पंद्रह ही आएगा, समझ रहे हो? तो ये मत सोचा करो कि वीडियो पुराना हो गया, एक साल का हो गया, पंद्रह दिन का हो गया, इतना दिन का हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता वीडियो पुराना होने से, स्पेशली mathematics में। ठीक है, चलें। कह रहा after how many months of her birth was the certificate issued. Issue बोलते हैं ना, इशू कराया कितना दिन बाद? देखो सर्टिफिकेट कब इशू हुआ, उसके जन्म के कितना दिन बाद? आ, देखो मैं चलता हूं फिर से सर्टिफिकेट पे, तो देखो मेरे भैया पाँच अगस्त को ये सर्टिफिकेट इशू हुआ है, इसमें डेट पड़ी है ना पाँच अगस्त 2008 को, और वो पैदा हुई थी दो अगस्त 2002 को। तो पहले तो अगर इसको दो मान लो डेट को, तो इसका मतलब 2002 में पैदा हुई, आठ में हुआ, यानी छः साल है ना, छः साल। लेकिन दो तारीख के बजाय पाँच तारीख को हुआ, तो छः साल तीन महीने। क्यों सही जोड़ रहा हूं ना मैं? छः साल तीन महीने। कोई डाउट होगा तो बता देना। अब पांच अगस्त 2000 कब?
लिख देता हूँ, रुको, काहे को हैरानी की बात है भाई। देखो दो मई 2002 को वो पैदा हुई, पाँच आठ दो हज़ार आठ को ये रजिस्टर हुआ है सर्टिफिकेट। इसमें से उल्टा घटा लोगे क्या हो जाएगा, छः साल, इसमें से घटाओ तीन, ठीक है, उल्टा बस, या फिर इसको नीचे ऊपर करके घटा सकते हो, तो छः साल तीन महीने बाद, ठीक है। अगला कह रहा बाबू, क्या कह रहा मेरे भैया, what is the registration date of certificate, certificate का रजिस्ट्रेशन डेट बताओ। ए चाचा, अभी रजिस्ट्रेशन डेट है तो लिखा हूं ना ऊपर पाँच अगस्त दो हज़ार आठ, ठीक है। तो ये रही पूरी कहानी। इससे आपने क्या सीखा ये बताओ मुझे। देखो एक चीज तो ये समझ लो भैया, इससे आपने बहुत कुछ सीखा। आप भले क्लास थर्ड का मैथ पढ़ रहे हो, लेकिन इससे आपकी थोड़ी थोड़ी बुद्धि खुली कि नहीं। ये जो मैं आंसर बताया इनको सबट्रैक्ट करके ऐसे निकालते हैं, ठीक है। आ, कहो तो इसको थोड़ा बता देता हूँ। जैसे देखो एक चीज़ लोगों के मन में डाउट होगा, भ्रम होगा, कैसे जोड़ जोड़ के रख दिए, मुझे समझाए नहीं ना। मुझे तो लग रहा है कि आप लोग इतने समझदार हैं, समझा दिया हूँ, नहीं तो देख लो फिर बता देता हूँ, कोई जाने का नहीं। देखो ये डेट है पाँच अगस्त 2008, इस डेट पर सर्टिफिकेट इशू हुआ है और दो मई 2002 को वो बच्ची जन्म ली है। चल भैया, तो कितने साल कितने मंथ कितने क्या होंगे, इसके लिए क्या करेंगे बाबू, इनको घटा लेंगे मेरे भाई। क्या करेंगे, इनको घटा लेंगे, सब ट्रैक कर लेंगे। हाँ ऐसे हम घटाओ तो कितना आएगा, छः जीरो जीरो जीरो, ये घटाओगे तीन, इसमें से घटाओगे तो क्या, ए भैया ए भैया ये यार अब जाके क्लियर आया भाई। छः साल तीन महीने तीन दिन, हाँ उधर मैं मुँह जबानी में मैं भी थोड़ा गड़बड़ कर रहा था ना। छः साल तीन महीने तीन दिन, समझ में आया, छः साल तीन महीने तीन दिन बाद में सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन हुआ। तो ये हुई बात आपकी पूरी, इसमें नहीं रही कोई भी गड़बड़ी और अधूरी। और कोई किसी के मन में दिल में सवाल है, कुछ भी क्वेश्चन है तो बता दीजिए। इसमें देख लीजिए मैथ कौन सीख सकता है कौन नहीं सीख सकता है, ये बात हमेशा याद रखना, नोट करके रख लेना अपने दिल और जहान में, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले पार्ट पर। अगला पार्ट कब आएगा इसका यार, अगला पार्ट के बारे में बात नहीं किया क्या मैं? ए भाई रुक जा यार, अगला पार्ट का तो मैं मटेरियल निकाल के रखा था, कहाँ गया वो? अच्छा मैं यहाँ से फिर यहाँ आ गया क्या? अच्छा सर्टिफिकेट के बाद डायरेक्ट वहाँ निकल लिया, वहाँ से वहाँ ही चला गया, ठीक है कोई बात नहीं है। तो मेरे बाबू इसका नेक्स्ट पार्ट आने के ये कंडीशन है।
या तो आप इस वीडियोज को खूब दबा के शेयर करिए, इसके 5000 व्यूज जैसे आ जाएंगे, इसका नेक्स्ट पार्ट में रिकॉर्ड करके रखा हूं, तुरंत अपलोड कर दूंगा, ठीक है, फट से। जैसे इसके 5000 व्यूज कंप्लीट होते हैं, सिर्फ 5000, शर्म आनी चाहिए कि ढाई नहीं, ढाई दूना पाँच, पाँच लाख सब्सक्राइबर है, मैं 5000 व्यूज बोल रहा हूं, है ना। आप लोग शेयर करो दबा के, ठीक है, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर कई कैटेगरी के हैं, मुझे पता है, वो यूपीएससी वाले भी हैं, DELED वाले भी हैं, ssc वाले हैं, बैंक वाले हैं, कई तरह के हैं, तो वो हर कोई नहीं पढ़ता है, मुझे पता है वो क्या चाहता है, उसे मैं देता हूँ, कोई बात नहीं, चलो। या फिर आप वेट करो 6 जनवरी को, 6 जनवरी रात 9 बजे मैं अगला पार्ट लेके आऊँगा ही, आप लोग इंतजार कर लेना। जिनसे नहीं इंतजार हो रहा है, अब तड़फ ही ऐसी है कि वेट नहीं हो रहा है, तो PVR study app download करिए, फटाफट जाके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। क्लास के बारे में कोई इंक्वायरी है, नीचे नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, उस पर संपर्क करिए। अगर आप अपनी पढ़ाई को लेकर के सीरियस हैं, DELED btc के स्टूडेंट हैं, तो आपके लिए स्पेशली ऑफर चल रहा है। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के हमें व्हाट्सएप पे भेजें, आपको चारों सेमेस्टर mathematics ओनली 799 में मिल जाएगा, ठीक है। और हाँ, इस जो सीरीज चल रही ना, इसके सारे पार्ट अगर आपको यहाँ नहीं मिलते जहाँ देख रहे हो, तो आप PVR Study के हमारे पर्सनली चैनल पर, जिसका नाम है rajkumaryadav sir math, इस पर अगर आप आएंगे तो आपको इसके सारे भाग मिल जाएंगे, ठीक है। rajkumaryadav sir maths YouTube पे सर्च करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस पे आपको इसके सारे भाग, सारे पार्ट्स इकट्ठा मिल जाएंगे। नहीं मिलते हैं तो मैं अपना पर्सनली नंबर दे दे रहा हूँ, ठीक है, ये मत कहो कि उल्लू बनाया, मैं अपना पर्सनली नंबर दे दे रहा हूँ, आप लोग उस नंबर पर संपर्क करके हमसे बातचीत कर सकते हो और क्लास के बारे में, अगले पार्ट के बारे में जो भी आपकी बातें हैं उसे शेयर कर सकते हो, ठीक है भैया। तो नंबर लिख दूं, चलो लिख लो नंबर। हाँ, लेकिन याद रहे जो बच्चे सीरियस हैं सिर्फ वही इस पे मैसेज करेंगे, ये हमारा स्पेशली नंबर है 9465633837। और अगर आप टीचर भर्ती एग्जाम DELED btc के स्टूडेंट हैं, सीरियस हैं, सीनियर हैं, यूपीएससी वाले हैं, तभी इस पे मैसेज करें। अगर आप छोटे क्लास के स्टूडेंट हैं और आप पढ़ाई को लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं हैं, और दूसरी बात कोई आपकी सामान्य इंक्वायरी है जो हमारे साथी लोग सॉल्व कर सकते हैं, तो निवेदन है कि हमारे जो टीम के मेंबर हैं आप इस पे उन्हें व्हाट्सअप करिए, ठीक है, क्योंकि हम जल्दी रिप्लाई नहीं करते हैं। जल्दी रिप्लाई चाहिए तो इसी पे मैसेज करिए, और अगर आपको सिर्फ हम ही से रिप्लाई चाहिए तो इस पे मैसेज करिए, ठीक है। और अगर आप जॉब वगैरह करना चाहते हैं कुछ PVR Study से जुड़ करके, जैसे बच्चों को फ़ोन कॉल करना हो गया, ऑनलाइन थंबनेल बनाना, फोटो या क्रिएट करना, बहुत सी गर्ल्स होती हैं, हाउस वाइफ होती हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी कंडीशन बहुत ख़राब है, वो अपनी पॉकेट मनी भी नहीं निकाल पा रहे हैं, बहुत से बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं, लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, तो हम उनकी सपोर्ट भी कर सकते हैं। ऑनलाइन घर बैठे आप कुछ ना कुछ कर सकते हैं। आपके पास कोई स्किल है तो, नहीं है तो हम आपको सीखने के लिए वीडियो देंगे, तरीका बताएंगे, आप कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे ऊपर दिए गए नंबर पर ये मैसेज लिख करके भेजें, I want job, ठीक है। मिलते हैं फिर, बस आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया, आधा घंटा आपने दिया mathematics के लिए, इसके लिए हम आपके आभारी रहेंगे।